नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रेरणा तलवार और आप देख रहे हैं First Byte.tv. देश में दिन पर दिन नई नई समस्याएँ सामने आ रही हैं, जिनमें से ज्यादातर मुद्दे राजनीतिक मामलों से जुड़े होते हैं, कुछ सांप्रदायिकता से जुड़े हुए होते हैं, तो वहीं कुछ मामले निजी मामले होते हैं और फिर ले देकर सामने आते हैं सामाजिक मुद्दे, उन पर बात की जाती है। यही वजह है कि लोग आजकल ना तो सरकार से संतुष्ट हैं, ना ही समाज के ठेकेदारों से। फिलहाल नौजवानों की स्थिति कुछ ऐसी बनी हुई है जिससे वो अवसाद के शिकार होने के अलावा कहीं के भी नहीं बचे। बेरोजगारी की समस्या जहाँ दिन पर दिन घर कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ रोजगार प्राप्त लोगों की नौकरियों पर अब आँच आने लगी है, उनकी नौकरियों पर तलवार लटक गई है। मसला ये है कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में लंबे समय से मंदी का दौर चला आ रहा है, जिसके कारण अब 10 लाख नौकरियों पर खतरा मंडरा रहा है। इस स्थिति से बचने के लिए ऑटो कंपोनेंट manufacturers association of India ने पूरे ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए जीएसटी दर में 18% की एक समान स्तर की भी मांग की है। वाहन उद्योग में लंबे समय से चली आ रही मंदी से इस क्षेत्र की नौकरियों पर जोखिम और बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। अब हालात ये हैं कि जीएसटी की दर पर सरकार बात मान लेती है तो नौकरियाँ बचाने में मदद मिल सकती है। इस मुद्दे को लेकर जब हमने Meerut स्थित दास हुंडई के जनरल मैनेजर से बातचीत की तो सुनिए उनकी क्या प्रतिक्रिया रही।
आज हमारे साथ है जीएम सर्विस जेएस राणा। जानते हैं इनसे कि सुनने में आ रहा है कि मैन्यु कार की मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा कम होती जा रही है, तो लोग इस कारण बेरोज़गार हो रहे हैं। प्रोडक्शन नहीं हो रहा तो लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, बेरोज़गार हो रहे हैं तो उनको काम नहीं मिल पा रहा, काम नहीं मिल पा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है उनका घर परिवार नहीं चल रहा है। तो जानते हैं इतना दस महीनों में इतनी मैन्युफैक्चरिंग कम क्यों हुई है, तो जानते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। जी सर।
जी मैम नमस्कार। बेसिकली जो आपका क्वेश्चन है वो बिल्कुल सही है कि मैन्युफैक्चरिंग कुछ कंपनीज ने कम करी है। रीज़न बीइंग कि आपको पता होगा last four to five years में सरकार ने कुछ ऐसे नियम, कुछ ऐसी प्रोसेसिंग बनाई है कि जो अननेसेसरी के जो बिजनेस लोगों ने खोल रखे थे, फर्म्स अपनी चला रहे थे इलीगल तरीके से, तो मीन्स हम अगर शुरुआत करें जो मैन्युफैक्चरिंग लोअर लेवल पे जो वेंडर्स काम कर रहे थे वो ऑब्वियसली बंद हो चुका है। लोअर लेवल रीज़न क्या कि बिलिंग किसी की होती थी और सप्लाई किसी और को माल हो रहा था, एक्चुअल गवर्नमेंट के खाते में पैसा नहीं जा रहा था। जब गवर्नमेंट ने जीएसटी एंड अदर सोर्सेज लेके आई, उसके बाद इंडस्ट्री में कमी तो आई है, मैन पावर ऑब्वियसली कम करी है, छटनी करी है कि जो लोग रिक्वायर्ड थे उन्हीं को काम दिया जा रहा है जो वाकई में करने वाले थे। मीन्स एक काम पे तीन तीन आदमी रखे हुए थे, तो कंपनी को लगा कि भाई इस चीज़ के ऐसा भी नहीं है कि कम होने के कारण ये कि इंडस्ट्री बिल्कुल बंद होगी, इंडस्ट्री चल रही है। नाउ एट प्रेजेंट वही बंदे वर्किंग में हैं जो ठीक से काम कर पा रहे हैं।
जी, तो मतलब जो वर्क नहीं कर पा रहे हैं तो फिर उनका भी तो कुछ होना चाहिए रोल, मतलब आपको क्या लगता है?
मैम उन बिल्कुल उनके लिए होना चाहिए गवर्नमेंट ने उनके लिए, बिकॉज जो लोअर लेवल पे जिन्होंने इंडस्ट्रीज अपनी बंद करी है वो चाहे तो रीवर्क स्टार्ट कर सकते हैं, अपनी इंडस्ट्री दोबारा से स्टेब्लिश कर सकते हैं, प्रॉपर चैनल से चलें। गवर्नमेंट सपोर्ट भी कर रही है। इवन जो बंदे कह रहे हैं कि मैं बेरोजगार हूँ, अभी न्यू इंडस्ट्रीज और भी लग रही हैं। कुछ अगर Automobiles इंडस्ट्री में आप देखेंगे Maruti as it is work कर रहा है, ऐसा नहीं कि मारुति बंद होगी। होंडा ही हमारी, मैं अपने Automobiles की मैं डील करता हूँ तो Automobiles की बात करूँ, एज सच कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जो बंद हुई हो। निसान, मारुति, ये कंपनीज वो बंद हुई हैं जिन्होंने डीलरशिप्स खोली हुई थी, जो प्रॉपर तरीके से इलीगल तरीके से जो काम कर रहे होंगे या पैसा कहीं अदर सोर्सेज में इन्वेस्ट कर रखा है, उनका काम बंद हुआ है। बड़ी इंडस्ट्रीज पे कोई फर्क नहीं पड़ा है मैडम, वो अपनी जगह एज it is चल रही हैं।
तो आपका कहना है कि मतलब जो सप्लाई है वो अभी भी उतनी ही चल रही है।
मैम चल रही है, बिल्कुल मैन्युफैक्चरिंग चल रही है। इवन उसकी जगह नई मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज भी आ रही हैं।
जी।
ऐसा नहीं कि कॉम्पिटिटर खत्म हो गए। एमजी है फॉर एग्जांपल, हमारी होंडा एमजी अपना नया प्रोडक्ट लेके आ रही है, किया नया प्रोडक्ट लेके आ रही है, कोरियन कंपनीज है। मीन्स बाहर की कंपनीज हमारे यहाँ इन्वेस्ट कर रही हैं, तो इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ऑब्वियसली मैन पावर को नौकरी मिलेगी। अब मैन पावर चाह रहा है कि मैं काम भी ना करूँ और सिर्फ एक दोष देता रहूँ कि बेरोजगारी है, बेरोजगारी मेरे पास भेज दीजिए, काम करना चाहता है ना, मेरे पास भेज दिए, मैं लगा लूँगा मैम। बंदे चाहिए। इवन ऐसी बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं जो बहुत अच्छा काम कर रही हैं। हमारे यहाँ स्पोर्ट्स में है, Meerut स्पोर्ट्स के लिए जाना जाता है, यहाँ बंदे दूर दूर से काम करने आते हैं। अब आदमी काम नहीं करना चाहेगा और वो दोष देता रहे जी बेरोजगारी, बेरोजगारी नथिंग, कुछ नहीं है। नई इंडस्ट्रीज आ रही हैं, सपोर्ट कर रही है गवर्नमेंट, सपोर्ट उनको कर रही है जो वाकई में जेन्युइन पैसा सही जगह पे लगा रहे हैं।
आपको बता दें कि मार्केट में ऑटो कंपोनेंट उद्योग का प्रतिनिधित्व करने वाले संगठन एसीएमए, जो अकेले लगभग 50 लाख लोगों को रोजगार देता है, उन्होंने वाहनों के विद्युतीकरण नीति पर भी सरकार से रुख स्पष्ट करने की मांग की है। एसीएमए के अध्यक्ष राम वेंकट रमानी का कहना है कि मोटर वाहन का बिजनेस काफी दिनों से मंदा चल रहा है। पिछले कई महीनों से हर सेगमेंट में वाहनों की बिक्री में गिरावट लगातार देखी जा रही है। उनका कहना यह भी है कि वाहन उद्योग के कारण ही ऑटो कंपोनेंट उद्योग तरक्की करता है। अब ऐसे में उत्पादन में फिलहाल 15 से 20 प्रतिशत की कटौती से काफी समस्या वाली स्थिति पैदा हो चुकी है, जिसका असर ये हो रहा है कि 10 लाख लोग बेरोजगार होने की कगार पर खड़े हुए हैं। फिलहाल सरकार से गुहार लगाई जा रही है कि धर्म, जाति, राजनीति से थोड़ा समय निकालकर लोगों की रोजी रोटी के मुद्दे को भी गंभीरता से लेते हुए कोई ना कोई कदम इस पर जरूर लिया जाए। फिलहाल हमें इजाजत दीजिए, लेकिन इस मुद्दे से जुड़ी हर एक जानकारी को जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए First Byte को। नमस्कार।